याँ जानकर विले जो तीन तलाक का जो मसला है पूरे भारत के अंदर गुझ रहा है तीन तलाक से महिलां का जो एक जो गजो आफ महीता है पूर्ड़ बूरा लेकिन आज महीला है यह अपने आपको खूद इस तरीके से ंसरी कि कोई हमारा मामला नहीं था ये बनाए हुई बात है हमारे बीच में यूवा नेता जो बिहार से संबंद रखते हैं हम उसके खुद इंट्रोडेक्शन लेते हैं और आज जो कल बिल पास होने जा रहा है इनकी क्या प्रितिक्रिया रहेगी सर आपका नाम सज्जाद हुसान अक्तर और फनवा बजियाबादी मैं बिहार स्टेट का यूथ प्रेस्टेंट हूँ यानि के जो मुस्लिम लीग क्या यूवा संगठन है मुस्लिम यूथ लीग मैं उसका यूथ प्रेस्टेंट हूँ अब ही जो आपने देखा ही हमारी अउड लेवल इंडिया की जो मिटिंग चल रही है तलाक सलासा पर और जो कल बिल पास होने की बात हो रही है बीजेपी की तरफ से उसको जोरदार तरीके से मुस्लिम लीग जो है अपोस कर रही है अपोस करने के सबसे अहम वज़ा यह है कि इसमें मुस्लिम लीग के लोग या जिसने भी मुस्लिम पॉलिटिकल पार्टीज हैं और जो मुस्लमानों की नुमाइंदगी करती है या यू कह लीजे कि जो मुस्लमान जिसको फॉलो करता है पूरे हिंदुस्तानी सतह पर जो हमारा आइन जो हम मुस्लिम लीग का तलाक खास करके कोई भी आपके बीजेपी की हुकुमत ने उनसे मश्वरा नहीं किया है और ये चोर दरवाजे से आपने बहुत सारे छुपी हुई चीज इनकी ऐसी चीजे हैं जो के इस बिल में पीछे से आपको दिखाई देगा और खास करके महिलाओं के लिए और मुस्लिम महिलाओं के लिए ये बिलकुल गर्णत साजिश के तहत इन लोगों ने इस तरह का एक बिल बनाया है जो हिंदुस्तानी मुसल्मान और उनकी महिलाओं को नुक्सान पहुचाने वाला है आगे आने वाले पविश्य में